हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं भाई? आप तो semester 1 वाले बच्चों ने हद ही कर दी। semester 1 वाले बच्चों, अब आप कब पढ़ोगे? पढ़ना चालू कर दो। सर पढ़ लेंगे। सर आपके पास 7 सब्जेक्ट है, 7 सब्जेक्ट है। मेरे पास ना ऑफलाइन में बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं। कई बार वीडियो में भी देखोगे मैं बोलता हूं कि भैया चलो, मैंने तो स्ट्रिक्टली बोला हुआ है, एक लाइफ का ना एक फंडा है सर। एक फंडा क्या है, या तो हम पढ़, मैं पढ़ाऊंगा तो आपको पढ़ना पड़ेगा, नहीं पढ़ना चाहते जो बच्चे ऑफलाइन में आते हैं मैं सीधा बोलता हूँ जी अपनी फीस लीजिए और वापस चले जाइए, आप यूट्यूब पे पढ़ लीजिए। तो भाई पढ़ना पड़ेगा। आपके मम्मी आपके पापा कितनी मेहनत कर रहे हैं। एक बच्चे की तो पेरेंट्स से कल भी बात हुई थी, आज भी उनकी मम्मी कह रही है कि सर हम ना, मतलब मेरे सर्वाइकल पेन है और फिर मेरे बैक में भी बहुत पेन, मैं खड़ी नहीं हो पाती। मैंने कहा बच्चा तो पढ़ नहीं रहा बिल्कुल भी। बोला बताओ सर मैं क्या करूं, मेरे भी समझ में नहीं आता। तो लिटरली मैं बोलूँ तो एक ना मुझे ऐसा लगा कि यार ये बच्चे कितना अपने मम्मी के पापा के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ गलत कर रहे हैं, जो कि सारी उम्र सारी जिंदगी आपके लिए उन्होंने दे दिया, खुद नए कपड़े ना पहन के आपको पहनाया, खुद बर्थडे ना मना के आपका बर्थडे मनाया, मतलब इतना सेक्रीफाइस किया इन्होंने और बदले में आपने क्या दिया? कुछ नहीं। उनकी एक ही ख्वाहिश है, और ख्वाहिश है कि आप पढ़ लिख के अच्छे से सेटल हो जाओ। मैंने उन बच्चों को पेरेंट्स से मैं क्लियरली बोला, देखिए आप बच्चों से पूछिए डायरेक्टली, वो पेरेंट्स भी देखें इस वीडियो को, शेयर करें कि मैंने उन पेरेंट्स से बोला कि हर चीज़ ना पढ़ के नहीं पाया जा सकता और बिना पढ़े कुछ हासिल भी नहीं हो सकता। बेसिक एजुकेशन बहुत मैंडेटरी है। सर आप अगर एजुकेशन की वैल्यू जानना चाहते हैं ना, किसी रूरल एरिया में बैंक में एक पेन लेके खड़े हो जाइए, आपको पता चल जाएगा क्या इंपॉर्टेंस है। वहाँ पे देखेंगे ना तो बहुत एजेड बंदे वहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि बेटा मेरा पैसे जमा करने का फॉर्म भर दो, तो मेरा निकालने का फॉर्म भर दो।
तो पता चलेगा कि आप कितने पढ़ाई की वजह से आपकी क्या रिस्पेक्ट है। तो मैं उन पेरेंट्स को बस यही बोलना चाहता हूं कि अगर बच्चे को, पहले मैंने बच्चों को बोला भैया तुम ग्रेजुएशन करो, बाकी किसी फील्ड में आपका मन लगता है उस फील्ड में चले जाओ सर, चले जाओ, डोंट केयर क्या होगा लाइफ में, नहीं होगा, अरे एक ही तो लाइफ है, इतना ज्यादा सोच के जियोगे तो क्या जियोगे। मेरे पेरेंट्स भी बोलते थे कि भैया तुम भी कोई नौकरी वगैरह कर लो, कुछ कर लो, इस तरीके से कर लो। मेरा मन पढ़ाई में और पढ़ाने में लगता था तो मैंने ये किया और इसी में मेरे को मजा आता है। मैं ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाऊंगा, मेरे को गम नहीं है, लेकिन मेरे को मज़ा आ रहा है इस काम में, बात खत्म। और दो से तीन दिन जैसे कई बार मैं छुट्टी पे चला जाता हूँ ना तो मेरा मन ही नहीं लगता, तो एक मज़ा आ रहा है, लाइफ तो चलती रहेगी सर। तो उन बच्चों को मैं बोलना चाहूँगा कि ग्रेजुएशन एटलीस्ट आप कर लीजिए, मन मार के करिए, जैसे भी करिए कर लीजिए। ग्रेजुएशन के साथ साथ आपका जिस फील्ड में मन करता है ना उस फील्ड में जाइए। तो अब ग्रेजुएशन के दस दिन बचे हैं, semester 1 वाले बच्चे ना अभी उन चीज़ों को नहीं समझ रहे, अपने पेरेंट्स के पेन को समझिए। आज पेरेंट्स आपके साथ हैं, आपकी हर एक चीज़ों की परवाह करते हैं, और जब आपको रियलाइज होगा ना कि हमने कितनी गलती की, तो कुछ फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है। तो सर मैं सैम वन वाले बच्चों को बोलना चाहूंगा कि मैंने सारा क्लासेस लगभग लगभग यूट्यूब पे डाल दिया है, लेकिन एक मैं du से भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि सर आपका सिलेबस क्या है, आप कंप्लीटली एक बार अच्छे से डिस्क्लोज करिए कृपया करके वेबसाइट पे। एग्जाम आने वाले हैं, इस टाइम पे आपका सिलेबस कभी कुछ होता है कभी कुछ होता है, प्रॉपर एक प्लेस दीजिए ना। पुरानी वेबसाइट कितनी अच्छी वेबसाइट थी आपकी, जहां पे हमें सारी जानकारी मिल जाया करती थी और हम भी बच्चों को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाते थे। आपके सब्जेक्ट्स इतने सारे आ गए, क्या है क्राइटेरिया आपका सेकंड सेमेस्टर का गोल नहीं पता बच्चा फर्स्ट सेमेस्टर में, तो भाई मैं तो कहूंगा थोड़ा बहुत एजुकेशन सिस्टम का भी दिक्कत है। सर semester 1 के अंदर कुछ एक चैप्टर है जो कि बोला गया था नहीं आएगा, सिंगल एंट्री नहीं आएगा सर, सिंगल एंट्री, लेकिन अब कुछ कॉलेज बोल रहे थे हमें बोला गया अभी अपडेट आए, आएगा तो आएगा। अब ऐसे कैसे होता है यार, अब बुक आप इतनी देर अपलोड करोगे और बोलोगे सिंगल एंट्री। सर एक महीने का चैप्टर है ये, आपने सिलेबस में अगर लिख दिया है कि छह लेक्चर में खत्म होगा तो क्या खत्म हो जाएगा? आप बच्चों को बेस लेवल पे तो देखते ही नहीं ना, आप बेस लेवल पे देखिए ना, बच्चों को डेबिट क्रेडिट भी नहीं आ रहा होता, साइंस वाला भी बच्चा आर्ट्स वाला भी बच्चा नहीं कर सकता सर। तो सिंगल एंट्री सिस्टम, अब मुझे भी टेंशन हो गई, मैंने तो सारा सिलेबस खत्म करा दिया था, फिर पता चला भाई सिंगल एंट्री भी करा दे, क्या पता आ जाए नहीं आ जाए, उसी सस्पेंस पे मैं करा रहा हूं।
तो जो बच्चे ऐप पे थे, मैं डेली क्लासेस डाल रहा हूँ, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कि बोलते हैं, सर, हम जल्दी जल्दी करना चाहते हैं, रेगुलर दिन में दो क्लासेस डालिए। तो उनके लिए मैंने कोर्स का प्राइस कर दिया टू फोर्टी नाइन रुपीज़ लीजिए आप कोई भी कोर्स, और आपको सारा एक्सेस एक साथ मिल जाएगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप खरीद ही लो, सारा एक्सेस मिल जाएगा। प्लस प्लस उन सभी बच्चों को बोलना चाहूँगा, पास होने के लिए, पास होने के लिए स्टडी मटेरियल अभी फुल फ्लेज मत जाओ, आप पास्ट ईयर के पेपर ले लो, पास्ट ईयर के पेपर ले लो, जो कि आता है हमारा टेन ईयर टेन ईयर, जो कि शिवदास का टेन ईयर ले लो आप। मैं सारी डिटेल ना डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, शिवदास के जो मैनेजर है उनका भी कोई पेड प्रमोशन वगैरह नहीं है, मैं खुद ही ऑथर हूं, उसके अंदर मैं राइट करता हूं, सीधी सी बात मैं बताऊं तो। सारे सब्जेक्ट का टेन ईयर लीजिए, लास्ट ईयर के पेपर को एनालिसिस करिए और करिए। आपके सारे फ्रेंड्स बहुतों ने ले भी रखा होगा, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका भी नंबर डाल दूँगा। और साथ के साथ जो मैंने कोर्स का प्राइस है वो भी मैंने कह दिया कि 249 में सारा कोर्स का आपको एक्सेस मिल जाना है, कोई टेंशन की बात नहीं है। और जो यूट्यूब पे देख रहे हैं यूट्यूब पे, लेकिन बस आखिरी आखिरी टाइम जाते ही एक ही बात बोलना चाहूँगा कि आप अपने पेरेंट्स के फीलिंग के साथ मत खेलिए। आप कितने गलत काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता, एटलीस्ट रिपोर्ट कार्ड उनको अच्छे से दिखा के दीजिए ना। तो आप वो काम मत करिए कि दिन भर पढ़ रहे हैं, पन्नों को मत पलटिए, किताबों को मत पलटिए, कोई फायदा नहीं है सर। अपने आप को बेवकूफ बनाना, पेरेंट्स को बेवकूफ बनाना, भगवान भी माफ नहीं करेगा इसमें। तो अभी से उठाइए, पढ़ने लगिए, चैप्टर वाइज प्लानिंग करिए सर, फाइनल अकाउंट पढ़ना है, ब्रांच पढ़ना है, डिपार्टमेंटल पढ़ना है, चैप्टर वाइज सिस्टमेटिक करिए और करके फिर फटाफट से निपटाइए ना। दस दिन का तो पेन है, उसके बाद तो मौज करिए। पेपर खत्म होगा ना, आप पांच दिन तक सोते रहिएगा, कोई आपको नहीं बोलने वाला, बस अच्छे से पेपर दीजिए। तो मैं हर एक बच्चों को बोलना चाहूँगा अलर्ट हो जाइए, बस मुझे यही मैसेज देना था। Thank you so much. मैं आपका टाइम मैंने ज़्यादा लिया और कुछ मैंने ज़्यादा बोला हो, शायद किसी को भी हर्ट भी हो सकता है, उसको उसके लिए मैं आप सभी बच्चों को बोलना चाहूँगा सो सॉरी। जिन बच्चों को लगता है कि भैया ऐसा नहीं बोलना चाहिए, मेरा इंटेंशन है कि भैया आपको सही गाइड किया जाए, क्योंकि आप मेरे साथ अब जुड़े हो तो तीन साल तक तो मेरे साथ बंधे हुए रहोगे ही रहोगे। तो again thank you so much video के लिए। अपने दोस्तों के साथ, पेरेंट्स के साथ सबको ये सब्सक्राइब करिए, शेयर्स करिए, चैनल सब्सक्राइब करें ना करें भैया आपकी इच्छा है। देखो कोई चीज़ ज़बरदस्ती नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं ये बोलूँगा कि अपने फॉरवर्ड करिए ताकि उनका भला हो जाए। मेरा ये है, आप चैनल मत सब्सक्राइब करिए सर, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, उससे मैटर नहीं करता। मैटर ये है कि आपको मैं कुछ नॉलेज दे पाया और आपके बेनिफिट हो पाया, दैट्स इट. बस मेरा मोटिव ये है। तो again thank you so much.